नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Govt Exams Prep में आपका स्वागत है। आज की तारीख है 20 जनवरी 2021 और आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द हिंदू अखबार में आए हुए कुछ प्रमुख एडिटोरियल्स और समाचारों पे, जिसके तहत हम प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा दोनों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नों की भी चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारे पहली खबर है वह पेज नंबर 6 एडिटोरियल पेज से ली गई है और इसका संबंध जीएस पेपर 2 में आईआर से है। मुख्य रूप से यह जो आर्टिकल है यह संबंधित है भारत नेपाल संबंधों के दृष्टिकोण से और हाल के समय में भारत नेपाल संबंध जिस प्रकार से उथल पुथल भरे रहे हैं, इसके संदर्भ में जिस प्रकार से हम विविध प्रकार के घटनाक्रमों को देख रहे हैं, उसके संदर्भ में अभी हाल में ही जो भारत और नेपाल के विदेश मंत्रियों के मध्य जो बैठक आयोजित की गई है वह भारत नेपाल संबंधों को एक नवीन दिशा दिए जाने के संदर्भ में काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकती है। इसी के बारे में हम इस एडिटोरियल में चर्चा करेंगे। तो भारत नेपाल संबंध हम चर्चा करने जा रहे हैं। संदर्भ क्या है? संदर्भ मैंने बताया कि अभी हाल में ही संपन्न हुई छठी भारत नेपाल संयुक्त आयोग बैठक कई मामलों में भारत नेपाल संबंधों में नवीनता को लाए जाने के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण बैठक हो सकती है। इसके संदर्भ में हम यह देख रहे हैं कि किस प्रकार से पिछले कुछ महीनों से नेपाल में आंतरिक अशांतियां दिखाई दे रही हैं। इन आंतरिक अशांतियों के बावजूद किस प्रकार से भारत और नेपाल संबंध आगे बढ़ रहे हैं, इसको समझना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर हम पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो ज़्यादा समय नहीं हुआ जब नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली के द्वारा नेपाल के निम्न सदन को भंग कर दिया गया और मई में अब नवीन सिरे से चुनाव प्रस्तावित हैं। हालांकि अभी भी जिस प्रकार से नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी में एकता का अभाव दिख रहा है, जिसमें प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली और पुष्प कमल दहल प्रचंड के मध्य विविध मुद्दों पर मतभेद बना हुआ है, उसको लेकर यह आशंका जाहिर की जा रही है कि जिस प्रकार से अब निम्न सदन को भंग किया गया है, उससे कहीं ऐसा ना हो कि आगे जो भविष्य में होने वाले चुनाव हैं वह भी नकारात्मक रूप से प्रभावित ना हो। हालांकि इन सारी अशांतियों के मध्य हम भारत नेपाल संबंधों में कुछ सकारात्मकता को देखते हैं, जिसमें हालिया संपन्न हुई बैठक इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण देखा जा सकता है। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं छठी भारत नेपाल संयुक्त आयोग बैठक के बारे में, जिसके तहत दोनों पक्षों द्वारा कई क्षेत्रों में सहयोग पे वार्ता की गई।
जिसमें दोनों देशों के मध्य बिजली के क्षेत्र को बढ़ावा दिया जाना, तेल और गैस, जल संसाधन, क्षमता निर्माण और पर्यटन को बढ़ावा दिए जाने के संदर्भ में बातचीत को सकारात्मक दृष्टिकोण से आगे बढ़ाया गया। नेपाल द्वारा हालाँकि यह प्रयास किया गया कि वह काला पानी सीमा विवाद को उठाए और इसके माध्यम से उसने इस बैठक को एक राजनीतिक रूप देने का प्रयास किया। हालाँकि भारत ने संयुक्त आयोग स्तर पर होने वाली इस बैठक में काला पानी सीमा विवाद पर चर्चा करने से इस रूप में खुद को अलग कर लिया, क्योंकि भारत का कहना है कि सीमा विवाद पर चर्चा करने के लिए एक अलग से हमने विदेश सचिव स्तर का तंत्र बना रखा है, तो सीमा विवाद पर वार्ता करने के लिए बेहतर होगा कि हम उसी तंत्र का प्रयोग करें। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए टीकों की नेपाल को कितनी आवश्यकता है, भारत द्वारा इसके संदर्भ में क्या किया जा सकता है, इस पर चर्चा की गई। विशेष रूप से भारत द्वारा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की जो वैक्सीन बनाई गई है उसको आपूर्ति किया जाएगा नेपाल को, और इसके संदर्भ में कार्य प्रारंभ हो भी गया है। इसके अलावा दोनों प्रतिनिधियों द्वारा विकास के विविध पक्षों के संदर्भ में साझेदारी को आगे बढ़ाए जाने के संदर्भ में वार्ता की गई। विशेष रूप से दोनों देशों के मध्य व्यापार को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से जो वस्तुओं का आवागमन एक देश से दूसरे देश में होता है और इसकी जो चेकिंग होती है वह चेकिंग एकीकृत आधार पर हो सके, इसके लिए भारत और नेपाल दोनों द्वारा बीरगंज और विराटनगर में एकीकृत चेक पोस्ट का निर्माण किया गया है और इससे दोनों देशों के व्यापार को बढ़ावा दिए जाने में काफी सकारात्मकता देखी गई है। अब इसके तहत जो एकीकृत चेक पोस्ट का निर्माण हुआ है उसके माध्यम से न केवल लोगों का निर्बाध आधार पर आवागमन सुनिश्चित हुआ है, वहीं दोनों देशों के मध्य इससे व्यापार में भी मदद मिली है। यही कारण है कि अब भारत और नेपाल दोनों एकीकृत चेक पोस्ट के निर्माण किए जाने के संदर्भ में नेपालगंज क्षेत्र और भैरहवा क्षेत्र में तीसरे और चौथे एकीकृत चेक पोस्ट को शुरू किए जाने पर सहमत हो गए हैं। इसके अलावा भारत द्वारा सांस्कृतिक विकास के क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से नेपाल में दो सांस्कृतिक विरासत परियोजनाओं का निर्माण किए जाने पर अपनी सहमति जाहिर की गई है, जिसका नाम है पशुपतिनाथ रिवर फ्रंट डेवलपमेंट परियोजना और साथ ही साथ पाटन बाजार क्षेत्र में भांडरखल बाग पुनरुत्थान में अनुदान दिए जाने पर भारत द्वारा सहमति व्यक्त की गई है। और दोनों देशों को रेल मार्ग के माध्यम से आपस में जोड़े जाने पर भी निरंतर निरंतरता के आधार पर वार्ता की जा रही है, जिसमें मुख्य रूप से विभिन्न खंडों के विकास के माध्यम से यह कोशिश की जा रही है कि काठमांडू को भारत में रक्सौल से जोड़े जाने के संदर्भ में प्रगति की जाए और इसके संदर्भ में भी सकारात्मक तरीके से वार्ता को आगे बढ़ाया गया है। इसके अलावा यदि हम कुछ और दूसरे मुद्दों के बारे में बात करें जो हाल के समय में भारत नेपाल संबंधों के परिप्रेक्ष्य में काफ़ी महत्वपूर्ण रहे हैं, तो इसके संदर्भ में भारत और नेपाल के बीच के जो संबंध हैं उनको बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से 1950 में हुई भारत नेपाल शांति और मित्रता संधि काफ़ी महत्वपूर्ण है। हालाँकि पिछले कुछ समय से नेपाल इस भारत नेपाल शांति और मित्रता संधि में संशोधन की मांग कर रहा है। भारत द्वारा इसके संदर्भ में सहमति भी व्यक्त की गई है। हालाँकि इसमें अभी तक वास्तविक प्रकार की प्रगति संभव नहीं हो पाई है और इसके संदर्भ में मामला अभी भी लंबित है। इसके अलावा भारत की सुरक्षा चिंताओं को किस प्रकार से नेपाल कार्य कर सकता है इस पे, और साथ ही साथ किस प्रकार से नेपाल की विकास संबंधी आकांक्षाएँ यानी भारत की सुरक्षा चिंताएँ और नेपाल की विकास संबंधी आकांक्षाओं के बीच किस प्रकार से एक उचित संतुलन बनाया जा सके, यह भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। नवंबर और उसके बाद के काल में हमने ये देखा कि भारत और नेपाल के मध्य सीमा विवाद के क्षेत्र में भी हमने एक प्रकार के संबंधों को घटते हुए देखा, जिसके तहत काला पानी क्षेत्र विवाद से नेपाल की, नेपाल में जो भारत की लोकप्रिय छवि है उसको नकारात्मक रूप से क्षति पहुँची है। इसके तहत हमने ये देखा कि नेपाल द्वारा किस प्रकार से एक नवीन मानचित्र को जारी किया गया और इसके माध्यम से काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा क्षेत्र को नेपाल के हिस्सों में दर्शाया गया और इसके माध्यम से दोनों देशों के जो संबंध हैं वो उनमें थोड़ी सी खटास देखी गई है। इसके सापेक्ष अगर हम देखें तो नेपाल से चीन का जो संबंध है वह 2015 के बाद से इसमें वृद्धि देखी गई है। विशेष रूप से नेपाल में जो कम्युनिस्ट पार्टी का गठन हुआ है उसमें चीन की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। यही कारण है कि चीन का इंटरेस्ट बढ़ा है नेपाल में जब से कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार वहाँ बनी है और इसके माध्यम से हालिया वर्षों में देखा गया है कि चीन नेपाल में सबसे बड़े इन्वेस्टमेंट वाले देश के रूप में, सबसे बड़े निवेशक के रूप में वह भारत को प्रतिस्थापित करने में सफल रहा है। और इसके तहत जिस प्रकार से हाल के समय में नेपाली कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा चीन के समर्थन में विदेश नीति को बढ़ावा दिया गया है, उससे भी चीन और नेपाल के संबंध जो हैं काफी बेहतर हुए हैं।
अब इसके संदर्भ में हमें यह चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि चूंकि भारत द्वारा ऐतिहासिक तौर पर ही अपने पड़ोसियों को, विशेष रूप से सीमा साझा करने वाले पड़ोसियों को काफ़ी महत्वपूर्ण रूप से प्राथमिकता दी जाती रही है। यही कारण है कि भारत और नेपाल के मध्य संबंधों को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से काफ़ी कुछ किए जाने की आवश्यकता है। जैसे कि अब यह समय आ गया है कि भारत नेपाल के साथ अपने संबंधों को फिर से मजबूत करने के लिए प्रयास करना प्रारंभ करे। इसके तहत हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि भारत और नेपाल के मध्य जो लंबित विवादित मुद्दे हैं, जैसे कि 1950 की संधि में किया जाने वाला संशोधन का प्रश्न, कालापानी सीमा विवाद, व्यापार और अन्य मामलों आदि पर अगर किसी प्रकार का कोई विवाद है तो इसके संदर्भ में हमें नेपाल के साथ बातचीत करनी चाहिए और नेपाल के साथ अपने संबंधों में सुधार करने के लिए हमें सकारात्मक शुरुआत किए जाने की आवश्यकता है। लेकिन इसके संदर्भ में भारत द्वारा अपना पक्ष एकदम स्पष्ट रूप से जाहिर किए जाने की आवश्यकता है, जिसके तहत भारत को स्पष्ट रूप से रेड लाइंस स्थापित किए जाने की आवश्यकता है कि यहाँ से यहाँ तक की जो है वह सीमा रेखा है और इसको जो है नेपाल को पार नहीं करना है। नेपाल को जो है चीन से जुड़ी सुरक्षा चिंताओं को ध्यान में रखते हुए कुछ रेड लाइंस का पालन करते रहना है और भारत द्वारा निश्चित रूप से अपने पक्ष को स्पष्ट करना चाहिए कि किन किन रेड लाइंस को नेपाल को लांघना नहीं चाहिए। इसके अलावा व्यापार और निवेश के मामले में भारत को और अधिक उदारता से कार्य करने की आवश्यकता है। इसके तहत मुख्य रूप से व्यापार घाटा दूर करने के लिए हमें कार्य करना होगा। अगर हम आंकड़ों के आधार पर देखें तो नेपाल भारत से लगभग 8 बिलियन डॉलर के उत्पादों का आयात करता है। वहीं दूसरी ओर नेपाल जो भारत को निर्यात करता है वो कुल एक बिलियन डॉलर से भी कम है, यानी लगभग सात बिलियन डॉलर का आप व्यापार घाटा देख सकते हैं। अब इस व्यापार घाटे को दूर किए जाने के संदर्भ में कार्य करने की आवश्यकता है। इसके तहत यह किया जा सकता है कि जो नेपाल में जो पर्यटन का क्षेत्र है उसको बढ़ावा दिया जाए, साथ ही साथ नेपाल में विद्यमान जो जल विद्युत परियोजनाएं आदि हैं उसको भारत द्वारा बढ़ावा दिए जाने की आवश्यकता है, ताकि उसमें भारतीय निवेश को बढ़ावा देकर हम नेपाली निर्यात को बढ़ावा दे सकें और इसके माध्यम से जो व्यापार घाटा है उसको कम किया जा सके। इसके संदर्भ में पंचेश्वर बहुउद्देशीय परियोजना सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण के रूप में हमारे सामने है।
साथ ही साथ हमें असैन्य क्षेत्रों के साथ विविध प्रकार के सैन्य सहयोग को भी बढ़ावा दिए जाने की जरूरत है और इसके माध्यम से यदि हम एक मजबूत सैन्य कूटनीति को बढ़ावा दें तो निश्चित रूप से विविध विविध क्षेत्रों में भारत और नेपाल के मध्य जो संबंध हैं वो और बेहतर रूप से स्थापित हो सकेंगे। तो निश्चित रूप से हम ये कह सकते हैं कि कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पे दोनों के मध्य विवाद है, बावजूद इसके यदि हम मिलकर कार्य करें तो निश्चित रूप से जो हमारे विवाद के क्षेत्र हैं उनको हम बेहतर ढंग से सुलझा पाने में सक्षम होंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो पेज नंबर छः पर दिया गया है और इसका संबंध जीएस पेपर टू में पॉलिटी से है। मुख्य रूप से यह संबंधित है भारत में न्यायपालिका की कार्यप्रणाली से। न्यायपालिका की कार्यप्रणाली के संदर्भ में मुख्य रूप से सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो होती हैं वह मुख्य रूप से भारत में विधि के शासन को स्थापित किए जाने के संदर्भ में काफ़ी महत्वपूर्ण रूप से कार्य करती हैं। विधि के शासन की स्थापना के साथ ही यह कोशिश की जाती है कि जो लोगों की स्वतंत्रता है, मूल अधिकारों की रक्षा है, उसके संदर्भ में भी न्यायालय बेहतर ढंग से कार्य करें, जिसके तहत सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को कार्य भी दिया गया है अनुच्छेद 32 और 226 के तहत। इसके तहत मुख्य रूप से नागरिकों द्वारा अपनी स्वतंत्रता को सुनिश्चित किए जाने के दृष्टिकोण से समय-समय पर जो याचिकाएं आदि हैं, जिसमें बेल पिटीशंस हो सकती हैं, जमानत याचिका हो सकती है या फिर बंदी प्रत्यक्षीकरण आदि प्रकार की याचिकाएं दाखिल की जाती रही हैं। अब इसके तहत समय-समय पर बहुत सारे मामले सामने आते रहे हैं, जिसमें अनेक मामलों के संदर्भ में हाल के समय में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की इस आधार पर आलोचना की जाती रही है कि किस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट कुछ मामलों में तो काफ़ी तत्परता दिखाता है नागरिकों की स्वतंत्रता को सुनिश्चित किए जाने के संदर्भ में, वहीं दूसरी ओर कुछ मामले सालों साल चलते रहते हैं लेकिन उन पर सुनवाई नहीं होती। तो हम विधि के शासन के संदर्भ में नागरिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने के संदर्भ में हमें चयनात्मक होने की आवश्यकता नहीं है, सबके संदर्भ में एक समान मानक की स्थापना की जानी चाहिए और यही जो है वह विधि के शासन का मूल आधार होता है। तो इसको जो है आप इसको समझेंगे। तो देखिए संदर्भ क्या है। संदर्भ यह है कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा नवंबर 2020 में अर्नब गोस्वामी, जो एक प्रसिद्ध पत्रकार हैं, रिपब्लिक टीवी से उनका जुड़ाव है, उनको जो है मानव स्वतंत्रता और विधि के शासन के आधार पर जमानत दे दी गई और इसके तहत उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी और इसमें सुप्रीम कोर्ट द्वारा त्वरितता से कार्रवाई की गई थी।
इसकी पृष्ठभूमि के बारे में अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने बताया, सुप्रीम कोर्ट द्वारा अर्नब गोस्वामी को 2018 के एक आत्महत्या को बढ़ावा देने के मामले में जमानत दे दी गई और इसके संदर्भ में जब सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई करी तो उन्होंने कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां की थी जो स्वतंत्रता के दृष्टिकोण से और विधि के शासन के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट ने इसके संदर्भ में मानवीय स्वतंत्रता को संवैधानिक मूल्यों के संदर्भ में अत्यंत महत्वपूर्ण माना और मानवीय स्वतंत्रता की रक्षा के लिए प्रयास किए जाने की बात कही। इसके तहत सुप्रीम कोर्ट द्वारा इसके माध्यम से यह सुनिश्चित किया गया कि जो आपराधिक प्रकार के कानून होते हैं वह किसी भी प्रकार से नागरिकों के चयनात्मक शोषण का माध्यम नहीं बनने चाहिए और सुप्रीम कोर्ट इस संदर्भ में नागरिकों की स्वतंत्रता को बनाए रखने और नागरिक अपनी स्वतंत्रता से वंचित ना हो, इसके संदर्भ में supreme court first line of defence के रूप में कार्य करेगा। यानी यदि किसी भी व्यक्ति की स्वतंत्रता बाधित होती है तो सुप्रीम कोर्ट इसके लिए त्वरितता के आधार पर कार्य करेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि किसी भी व्यक्ति को अगर गलत आधारों पर एक भी दिन स्वतंत्रता से वंचित किया जाए तो यह जो है काफी बड़ी जो है कीमत है जो उस व्यक्ति को चुकानी पड़ती है और ऐसा ना हो इसके लिए कार्य करने की जरूरत है। यही कारण है कि सुप्रीम कोर्ट स्वतंत्रता वंचना के निवारण के संदर्भ में काफी महत्वपूर्ण रूप से कार्य किया इस अर्नब गोस्वामी मामले में। लेकिन अगर हम इस अर्नब गोस्वामी मामले की तुलना करें सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और दूसरे न्यायालयों के समक्ष आए दूसरे मामलों के संदर्भ में, तो इस आधार पर सुप्रीम कोर्ट की कई आधारों पर आलोचना भी की जा सकती है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और दूसरे जिला न्यायालयों के द्वारा इसके बहुत के पहले भी मामले कई आए हैं और इसके बाद भी बहुत सारे ऐसे मामले आए जिसमें देखा गया कि किस प्रकार से न्यायालय विधि के शासन और नागरिक स्वतंत्रता का पालन किए जाने के संदर्भ में, नागरिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित किए जाने के संदर्भ में वह किस प्रकार से कई बार चयनात्मक दृष्टिकोण यानी सेलेक्टिव प्रकार के अप्रोच को करता हुआ देखा जाता है। इसके तहत यह देखा गया कि बहुत सारे व्यक्ति बिना कार्यवाही हुए या फिर बिना ट्रायल के अभी भी जेलों में बने हुए हैं और उनकी जो सुनवाई याचिका है जिसके तहत उन्होंने जमानत याचिका आदि दायर की, उस पर कार्यवाही नहीं की गई। जैसे कि भीमा कोरेगांव में हिंसा को बढ़ावा दिए जाने के आरोप में बहुत सारे सामाजिक कार्यकर्ता दो साल से ज़्यादा जेल में हैं, उनका अभी ट्रायल भी प्रारंभ नहीं किया गया है और मामले की सुनवाई शुरू होने से पहले ही उनको जेल में डाल दिया गया है। साथ ही साथ जब भी उनके द्वारा जेल से निकाले जाने के संदर्भ में उनके द्वारा जमानत याचिका प्रस्तुत की जाती है तो उसको भी खारिज कर दिया जाता है। इसके अलावा फरवरी 2020 के दिल्ली दंगों के संदर्भ में भी यह देखा गया कि बहुत सारे विद्यार्थियों को कई महीनों तक बिना ट्रायल के जेल में डाला गया। अनेक आधारों पर उनकी जो याचिका थी उस पर सुनवाई नहीं की गई और इसके आधार पर जो उनकी स्वतंत्रता थी उस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ा। इसके अलावा उदाहरण दिया जा सकता है 5 अगस्त 2019 को संविधान के अनुच्छेद 370 में बदलाव के माध्यम से जम्मू कश्मीर की स्थिति में किए गए बदलाव के संदर्भ में, उसके बाद से हजारों कश्मीरियों के साथ कई राजनीतिक नेताओं को महीनों तक नजरबंद किया गया और न्यायालय में जब इसके संदर्भ में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका आदि दाखिल की गई तो इसके संदर्भ में पर्याप्त रूप से सुनवाई नहीं हुई। इसके अलावा 2020 में कर्नाटक हाई कोर्ट द्वारा भी नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरोधियों की जमानत याचिका पर सुनवाई को निलंबित कर दिया गया और इसके माध्यम से उनको छह महीने से अधिक काल के लिए जेल में रखा गया। ये सारे उदाहरण जो हैं वो इस बात को पुष्ट करते नजर आते हैं कि किस प्रकार से न्याय की कार्यवाही में हम एक प्रकार के चयनात्मक दृष्टिकोण या फिर आप कह सकते हैं सेलेक्टिव अप्रोच को देखते हैं, जिसकी कई विद्वानों द्वारा निरंतरता के आधार पर आलोचना की जाती रही है। हाल के संदर्भ में भी इसके संदर्भ में दो महत्वपूर्ण उदाहरण सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं जिसे याद रखा जाना चाहिए, जिसके तहत केरल के एक पत्रकार थे जिनका नाम है सिद्दीक कप्पन। उनके द्वारा उत्तर प्रदेश में सितंबर 2020 में हुए हाथरस गैंग रेप कांड की रिपोर्टिंग किए जाते समय पुलिस द्वारा उनकी गिरफ्तारी कर ली गई। कप्पन के जो वकील हैं उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका दाखिल की, हालाँकि इस पर तात्कालिक रूप से सुनवाई नहीं हो पाई। इसी प्रकार से एक आप कह सकते हैं एक, एक जो है मुनव्वर फारूकी नाम के व्यक्ति थे जो कॉमेडियन के रूप में विख्यात हैं, उन पर भी धार्मिक भावनाओं को भड़काने के आरोप में उनको गिरफ्तार किया गया। बाद में यह साबित हुआ कि उन्होंने इस प्रकार के जो जोक्स हैं वो सुनाए ही नहीं थे, जिससे किसी प्रकार की धार्मिक भावनाएँ भड़कें। बावजूद इसके उनको जेल में रखा गया और उनकी याचिका पर भी सुनवाई नहीं की गई। तो ये कुछ ऐसे उदाहरण हैं जो हम याद रख सकते हैं, जो हम आलोचना के रूप में दे सकते हैं। और इसके संदर्भ में निरंतरता के आधार पर यह कहा जाता रहा है कि न्यायपालिका के लिए बेहद आवश्यक हो जाता है कि वह सभी लोगों की याचिकाओं को सुने जाने के संदर्भ में चयनात्मक कार्रवाई ना करे।
और इसके स्थान पर वह सभी व्यक्तियों के लिए विधि का शासन यानी कानून का सबके लिए एक समान होना और साथ ही साथ समयबद्धता के आधार पर उनकी जमानत याचिका को सुने जाने के संदर्भ में, बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका के संदर्भ में, कार्रवाई किए जाने के संदर्भ में और इसके माध्यम से जो हम मानवीय स्वतंत्रता की सुनिश्चितता के लिए जो कार्य करने का प्रयास करते हैं उसको किए जाने की आवश्यकता है। और यदि हम इसको सुनिश्चित कर पाने में सफल होंगे तो निश्चित रूप से भारत में इस बात को स्थापित किया जा सकता है कि भारत में जो नागरिक स्वतंत्रता है वह कुछ ही व्यक्तियों तक सीमित नहीं है, अपितु यह जो है सबके लिए व्याप्त है। इसको हमें निश्चित रखने की जरूरत है और इसके लिए हमें कार्य भी करना होगा। तो निबंध आदि में आप इसको कुछ उदाहरणों के माध्यम से स्पष्ट भी कर सकते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल के बारे में जो दिया गया है हमारे पेज नंबर सात पर, और इसका जो संबंध है वह आप जीएस पेपर थ्री में विज्ञान और प्रौद्योगिकी और साथ ही साथ जीएस पेपर थ्री में ही आंतरिक सुरक्षा से भी इसको जोड़ के हम देख सकते हैं। यह जो टॉपिक है यह मुख्य रूप से पिछले कुछ समय से चर्चा में रहा है, जिसमें हम चर्चा करेंगे डीप फेक की। डीप फेक जो है पिछले दो तीन महीने से लगातार हमने इस पे चर्चा की है। आज भी इसके संदर्भ में आर्टिकल आया है जिसके कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की आज हम चर्चा करेंगे। तो देख लेते हैं संदर्भ क्या है। संदर्भ ये है कि अभी हाल में ही जनवरी 6 को जो अमेरिका की संसद कैपिटल हिल में ट्रंप के समर्थकों द्वारा जो तख्ता पलट का प्रयास किया गया, वह जो है इसलिए भी किया गया क्योंकि जो विद्रोही उसमें शामिल थे उनका ये मानना था कि 2020 के जो अमेरिकी चुनाव हैं वो विपक्षी दल डेमोक्रेट्स द्वारा चुरा लिए गए हैं, और यह इस बात से वो पुष्ट करते थे क्योंकि सोशल मीडिया में इसके संदर्भ में काफ़ी सारी गलत सूचनाएं फैली थीं, काफ़ी सारी अफवाहें फैली थीं और इसमें विविध प्रकार की तकनीकों के माध्यम से डीप फेक की भी महत्वपूर्ण भूमिका थी। और इसके माध्यम से एक बार फिर से जो डीप फेक टेक्नोलॉजी है वह चर्चा में आ जाती है। अब अगर हम बात करें इसके संदर्भ में कि वास्तव में डीप फेक होता क्या है, तो डीप फेक एक ऐसी सिंथेटिक यानी बनाई गई डिजिटल मीडिया सामग्री है जो वीडियो हो सकता है, ऑडियो हो सकता है या चित्र हो सकता है, जिसमें कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग करके वांछित हेरफेर किए जाते हैं। इसमें ऐसी घटनाएँ जो नकली होती हैं उनके वीडियो या चित्र बनाए जाते हैं और इसमें कृत्रिम बुद्धिमत्ता का प्रयोग किया जाता है। यानी इसमें आप ऐसे वीडियोस या ऐसे चित्र को देखेंगे जो वास्तव में होते ही नहीं हैं, लेकिन वो देखने में एकदम सच्चे जैसे दिखाई देते हैं।
इसमें जो दृश्य सामग्री होती है, जो श्रव्य सामग्री होती है, उसमें हेरफेर किया जाता है और उसमें वांछित प्रकार का निर्माण करने के लिए मशीन लर्निंग और कृत्रिम बुद्धि जैसी शक्तिशाली तकनीकों का लाभ उठाया जाता है। और इसके माध्यम से जो चित्र सामने आता है, जो ऑडियो वीडियो सामने आती है, वो हूबहू ओरिजिनल के समान दिखाई देती है। तो इसको आप देख सकते हैं, इसमें एक ये वास्तविक चित्र है, वहीं दूसरी ओर एक दूसरी महिला के ऊपर इसी महिला को दिखाए जाने के संदर्भ में एक डीप फेक प्रकार का चित्र बनाया गया है, जिसमें यह जो महिला है, इन महिलाओं के जो हाव हाव भाव हैं, ठीक है, जो उनकी आभा है, जो उनके द्वारा मुस्कुराने का ढंग है, जितनी प्रकार की जो उनके शरीर की भंगिमाएँ हैं, उन सब की जो है कृत्रिम बुद्धिमत्ता के आधार पर जो है नकल कर ली जाती है और उसको दूसरी जो नकली तस्वीर होती है उसके ऊपर आप कह सकते हैं सुपर इम्पोज कर दिया जाता है और इसके माध्यम से एक ऐसा चित्र या वीडियो तैयार हो जाता है जो वास्तविक के ही समान लगने लगता है। और इसके माध्यम से हम ऐसे भी काम या ऐसे भी वीडियो सर्कुलेट कर सकते हैं सोशल मीडिया में जो वास्तव में होते ही नहीं हैं। और यह जो खतरे हैं वह लगातार जो है चर्चा में आ रहे हैं और सरकार भी इसे पकड़ पाने में अधिक सक्षम नहीं हो पा रही है। अमेरिका में भी इस तकनीक के दुरुपयोग को रोके जाने के संदर्भ में काफ़ी प्रयास किए गए हैं, जिसके तहत अक्टूबर 2020 में अमेरिकी सीनेट द्वारा फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग, ट्विटर के जैक डॉर्सी और गूगल के सुंदर पिचाई को इस समस्या के समाधान के लिए बुलाया गया और कोशिश की गई कि जो सोशल मीडिया पर जो मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, गलत सूचनाएँ, अफवाहें, डीप फेक के माध्यम से ध्रुवीकरण को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से जो सामग्री फैली हुई है उसको किस प्रकार से रोका जाए। अब इसके संदर्भ में अमेरिका का 1996 का एक कानून है जिसका नाम है कम्युनिकेशंस डिसेंसी एक्ट। यह सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। इसकी धारा है 230, जिसके अनुसार किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता और इंटरनेट पर नवाचार को बढ़ावा दिए जाने के तहत यह प्रावधान किया गया है कि यदि किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि मान लीजिए फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, व्हाट्सएप हो गया, इस पर यदि कोई दूसरा व्यक्ति यानी अन्य कंटेंट प्रोवाइडर कोई सूचना प्रदान करता है और वो सूचना बाद में गलत निकलती है तो इसके संदर्भ में जो प्लेटफॉर्म है जैसे कि फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, उसकी जिम्मेदारी नहीं होगी। और इससे होता क्या है कि किसी दूसरे ही व्यक्ति द्वारा सोशल मीडिया पर जो गलत सूचनाएँ आदि हैं वह फैला दी जाती हैं और इसके संदर्भ में चूंकि प्लेटफॉर्म दोषी नहीं होता है तो वह इस सारे मामले से अपने को अलग कर लेता है। इसका जो है सोशल मीडिया कंपनियों द्वारा सर्वाधिक लाभ उठाया जाता है, जिसको हमें रोके जाने की आवश्यकता है। यानी अगर किसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से वांछित रूप से आप कह सकते हैं या फिर आप पुख्ता आधार पर जो है किसी प्रकार की अफवाह फैल रही है तो उसको रोके जाने के संदर्भ में अब ये सुनिश्चित करना होगा कि वह जो प्लेटफॉर्म है वह भी बेहतर ढंग से कार्रवाई करे। अब अगर हम बात करें भारत की, तो भारत में भी हम इसी प्रकार की समस्या को देख रहे हैं। भारत के संदर्भ में सबसे बड़ी समस्या ये है कि हमारे पास इससे निपटने के लिए एक विशिष्ट कानून जो होना चाहिए वह उपलब्ध ही नहीं है। अलग-अलग कानूनों में इससे निपटने के लिए व्यवस्था की गई है, जैसे कि आईपीसी के कुछ प्रावधान हैं जो ऑनलाइन सोशल मीडिया में जो हेरफेर आदि किए जाते हैं उसको आपराधिक बनाने के लिए कार्य करता है। इसके अलावा भारत सरकार द्वारा सन 2000 में आईटी एक्ट बनाया गया था और इसके माध्यम से साइबर क्राइम के कुछ प्रावधानों को इसमें शामिल किया गया। 2018 में इसके संदर्भ में सूचना प्रौद्योगिकी गाइडलाइन संशोधन नियम जारी किए गए थे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंटरमीडियरी गाइडलाइंस, और इनके माध्यम से सोशल मीडिया का जो कंटेंट है उसके दुरुपयोग को रोकने का प्रयास किया गया। इसके माध्यम से जो मध्यवर्ती सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं उनको जो है ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि वह इलीगल कंटेंट को हटाने के लिए कार्य करें। और इसके तहत 2018 में सरकार द्वारा सोशल मीडिया नेटवर्क के दुरुपयोग को रोकने के लिए नियमों को भी प्रस्तावित किया गया था। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के द्वारा भी इसके संदर्भ में स्वैच्छिक रूप से कार्य किया गया। मुख्य रूप से 2019 में जो आम चुनाव हुए उसके संदर्भ में कार्य हुआ। निर्वाचन आयोग ने भी इसके संदर्भ में सोशल मीडिया में किस प्रकार से राजनीतिक दलों को बर्ताव करना चाहिए, इसके संदर्भ में जो है सोशल मीडिया पॉलिसी को जारी किया गया। हालाँकि इसके बावजूद जब बात आती है गलत सूचना की, जब बात आती है डीप फेक की, तो इसके संदर्भ में सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म विशेष रूप से व्हाट्सएप आदि का महत्वपूर्ण रूप से इस्तेमाल किया जा रहा है गलत सूचनाओं को बढ़ावा दिए जाने के संदर्भ में, और स्वयं पॉलिटिकल पार्टीज भी इसका दुरुपयोग करती देखी गई हैं। और विशेष रूप से जब से डीप फेक प्रकार की तकनीक आई है तब से यह समस्या और भी भयावह रूप में हमारे सामने आ गई है। अब यह जो तकनीक है, यह जो दुरुपयोग के जो उदाहरण हैं, इसको रोके जाने के संदर्भ में प्रयास किए जाने की आवश्यकता है। विशेष रूप से जिस प्रकार से लगातार आप कह सकते हैं आर्टिफिशियल तकनीक आदि का प्रयोग किए जाने के माध्यम से जिस प्रकार से लगातार डीप फेक टेक्नोलॉजी और ज़्यादा बेहतर होती जा रही है, इसके बेहतर होते जाने की पृष्ठभूमि में इससे निपटने के संदर्भ में जो इससे निपटने की तकनीकें हैं उनको भी जो है हमें और बेहतर करने की आवश्यकता होगी। मुख्य रूप से हम डीप फेक तकनीक से बनाए गए ऑडियो वीडियो कंटेंट को पकड़ सकें, इसके संदर्भ में हमें इससे निपटने के संदर्भ में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित ऑटोमेटेड टूल्स के प्रयोग की जरूरत होगी।
साथ ही साथ हम इसके संदर्भ में ब्लॉकचेन तकनीक आदि का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके माध्यम से इंटरनेट पर उपलब्ध ऑडियो, वीडियो, डॉक्यूमेंट और फोटोज़ आदि को हम डिजिटली साइन कर पाएंगे और इसके माध्यम से हम उनकी सत्यता की पुष्टि कर सकते हैं। साथ ही साथ लोग इसके संदर्भ में जागरूक बनाए जा सकें, उनको भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज्ञान हो, वह भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एल्गोरिथम में शिक्षित हो सकें, इसको भी सुनिश्चित किए जाने की आवश्यकता है। अब इसके संदर्भ में जुलाई 2020 में वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी और माइक्रोसॉफ्ट द्वारा डीप फेक की चुनौती से निपटने के संदर्भ में एक वर्कशॉप आयोजित की गई थी और इसके माध्यम से कई महत्वपूर्ण बिंदुओं की पहचान की गई थी, जिसके तहत डीप फेक को व्यापक रूप से जो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मीडिया कंटेंट गलत प्रकार के जो फैले हुए हैं उनके साथ संदर्भित किए जाने की आवश्यकता है, जिसके तहत जो कंप्यूटर आधारित प्रोपेगेंडा जो चलाए जाते हैं, जो गलत सूचनाएं फैलाई जाती हैं और उनका जो राजनीतिक मंतव्य होता है, उनके जो राजनीतिक कैंपेन्स आदि होते हैं, उसकी पहचान करते हुए सही और गलत के बीच अंतर करने की आवश्यकता है। और यह जो है किसी एक सरकार द्वारा, किसी एक पक्ष द्वारा जो है पूरी तरीके से इसका सामना नहीं किया जा सकता। इसके तहत बहुपक्षीय आधार पर कार्रवाई करनी होगी, सततता के आधार पर, सहयोग के आधार पर जो है हमें कार्य करना होगा और समाज के हर वर्ग को इसके संदर्भ में समाधानों को प्राप्त करने की दिशा में कार्य करना होगा। मुख्य रूप से पत्रकारों की जो है ज़्यादा जिम्मेदारी बनती है और इसके संदर्भ में उनके द्वारा कार्य किया जाना चाहिए, जिसके तहत जो वो फोटो, वीडियो, ऑडियो रिकॉर्डिंग आदि जो इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी वे बेहतर ढंग से जांच कर सकें और जांचने के बाद ही जो है वो उसको इस्तेमाल करें। इसके तहत जो नीति निर्माता हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, वह भी डीप फेक के खतरों के संदर्भ में शिक्षित होने चाहिए, क्योंकि डीप फेक के माध्यम से राजनीति, समाज, अर्थव्यवस्था, संस्कृति, विविध प्रकार के जो व्यक्तित्व होते हैं, समुदाय होते हैं, उन पर भी काफ़ी नकारात्मक प्रभाव डाला जा सकता है। मुख्य रूप से डीप फेक के संदर्भ में आपको यह जो विचार है वो गंभीर रूप से समझने की जरूरत है कि इसके माध्यम से जो सत्य है, जो वास्तविक है, जो सत्य तथ्य है, उसको हम केवल और केवल ये कह के जो है गलत साबित कर सकते हैं कि भाई ये तो डीप फेक है, और इसके माध्यम से आगे चलकर स्वयं सत्य ही बाधित हो सकता है। ये जो है एक बहुत बड़ी हमारे समक्ष चुनौती है। वर्तमान विश्व में जिस प्रकार से गलत गलत सूचनाएं अलग-अलग रूपों में हमारे सामने आ रही हैं, उस पृष्ठभूमि में किसी भी एक तकनीक द्वारा इस डीप फेक की समस्या का समाधान नहीं किया जा सकता। इस प्रकार ये कहा जाता है कि जिस प्रकार से हम लगातार डीप फेक के विकास को देख रहे हैं, उसी के अनुपात में हमें कृत्रिम बुद्धिमत्ता समर्थित तकनीकी उपकरणों का प्रयोग करना होगा और इसके माध्यम से डीप फेक की चुनौतियों के निवारण के लिए हमें कार्य करना होगा। तो डीप फेक के संदर्भ में ये कुछ ऐसी बातें हैं जो हमें समझने की जरूरत है।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो हमारा दिया गया है पेज नंबर 10 पर, और इसका संबंध जीएस पेपर 2 में आईआर से है। इसको आप जीएस पेपर 2 में हेल्थ से भी जोड़कर देख सकते हैं, क्योंकि यह संबंधित है एक तो भारत की कोरोना वैक्सीन से संबंधित कूटनीति से, वहीं दूसरी ओर यह संबंधित है कि किस प्रकार से भारत दूसरे देशों में स्वास्थ्य को बढ़ावा दिए जाने के दृष्टिकोण से कार्य कर रहा है। संदर्भ क्या है? संदर्भ यह है कि अब भारत द्वारा पड़ोसी प्रथम या फिर नेबरहुड फर्स्ट की पहल के तहत अपने पड़ोसी देशों में कोरोना वायरस की वैक्सीन को पहुँचाने जाने के संदर्भ में कार्य को प्रारंभ कर दिया गया है। इसके संदर्भ में भारत द्वारा भी ये प्रयास प्रारंभ हो गया है कि हम दक्षिण एशिया के विविध देशों में कोरोना वायरस की वैक्सीन को पहुँचाने के संदर्भ में जो चीन द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं उनसे पहले जो है हम प्रयास कर सकें, और इसके संदर्भ में चीन से पहले अलग-अलग देशों में कोरोना वायरस की वैक्सीन को फैलाए जाने के संदर्भ में भारत का स्थान काफी महत्वपूर्ण हो गया है। इसके तहत हम ये देख रहे हैं कि भारत द्वारा भूटान, मालदीव, बांग्लादेश, नेपाल में वैक्सीन को पहुँचाया गया है। इसके अलावा श्रीलंका, अफगानिस्तान और मॉरिशस में भी आंतरिक प्रक्रियाओं के पूरे होने के बाद वैक्सीन को पहुँचाया जाएगा। इसके तहत भारत ने जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया या फिर भारत बायोटेक द्वारा जो वैक्सीन का निर्माण किया गया है वह अलग-अलग देशों में भारत इसके लिए पहुंचाएगा। इसके तहत भूटान को सबसे पहले वैक्सीन प्राप्त होने जा रही है जो लगभग 10 लाख डोज के आसपास होगी, और इसके संदर्भ में अलग-अलग देशों को वैक्सीन का वितरण किए जाने के संदर्भ में जो नीति आयोग के सदस्य हैं विनोद पॉल, उनके द्वारा इससे संबंधित समिति की अध्यक्षता की जा रही है। इसको आप इस चित्र के माध्यम से भी देख सकते हैं। अफगानिस्तान की जनसंख्या है 3.8 करोड़ और इसमें जो है लगातार वार्ता जारी है और जल्द ही अफगानिस्तान को जो है इसकी पहुँच होगी। नेपाल की जनसंख्या है लगभग 3 करोड़ और उसको लगभग 10 लाख डोजेज भारत की तरफ से दिए जाना संभावित है कुछ ही दिन में। इसके अलावा भूटान की जनसंख्या है 7.6 और इसके अनुपात में नेपाल भूटान को 10 लाख जो है डोसेस मिलने वाली हैं। इसी प्रकार से बांग्लादेश में भी 20 लाख डोजेस पहुँचने वाली हैं, मालदीव में 1 लाख डोज और श्रीलंका में भी जो है आने वाले समय में इसके लिए वार्ता चल रही है। पाकिस्तान को जो है अगर हम छोड़ दें तो सभी क्षेत्रों में जो है हम वैक्सीन को पहुँचाने के लिए कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा बांग्लादेश की जो कंपनी है बेक्सिमको, उसके द्वारा 3 crore vaccine Serum Institute of India से प्राप्त करने के लिए एक वाणिज्यिक आधार पर समझौता भी किया गया है और यह एक प्रकार से दक्षिण एशिया में भारत की सकारात्मकता, भारत की आप कह सकते हैं वैक्सीन प्रकार की कूटनीति का उदाहरण कहा जा सकता है। तो इसको जो है आप समझ सकते हैं।
चलिए अब हम बात कर लेते हैं एक और आर्टिकल की जो दिया गया है पेज नंबर 10 पर और इसका संबंध जीएस पेपर थ्री में डिफेंस से है। इसको आप जीएस पेपर टू में आईआर से भी जोड़कर देख सकते हैं। क्या संबंधित है? तो यह संबंधित है हमारा एक महत्वपूर्ण खबर से, जिसमें भारत द्वारा रूस से एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम की प्राप्ति के संदर्भ में कार्य को आगे बढ़ाया जा रहा है। इसके तहत बहुत सारे जो रक्षा के स्पेशलिस्ट आदि हैं वो एस फोर हंड्रेड के संदर्भ में अब मास्को में ट्रेनिंग प्राप्त करेंगे और इस साल के अंत तक भारत को एस फोर हंड्रेड का फर्स्ट बैच प्राप्त हो सकता है। अगर हम इसकी पृष्ठभूमि के बारे में बात करें तो भारत द्वारा अक्टूबर 2018 में पाँच दशमलव चार तीन बिलियन डॉलर की डील के माध्यम से पाँच एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम को प्राप्त किए जाने के लिए समझौता किया गया था। बावजूद इसके कि भारत पर इसको खरीदे जाने की स्थिति में अमेरिका के काटसा कानून के माध्यम से प्रतिबंध लगने का खतरा विद्यमान है। और हाल के समय में भारत लगातार ये कोशिश कर रहा है कि रक्षा संबंधों में हम किसी एक देश पर निर्भर ना रहें और इसके लिए हमने अमेरिका के साथ-साथ जो हमारा पारंपरिक सहयोगी रूस है उससे भी हमने सहयोग को बढ़ावा दिया है, जिसके तहत हम एक तो एस फोर हंड्रेड डील कर रहे हैं, उसके अलावा कई दूसरे समझौतों पर भी बातचीत चल रही है, जैसे कि राइफल कॉन्ट्रैक्ट ए के दो सौ तीन, इसके अलावा कमोव प्रकार के के ए दो सौ छब्बीस टी प्रकार के जो यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स हैं, इनकी आपूर्ति को भी सुनिश्चित किया जा रहा है। इसके तहत दोनों पक्ष विविध प्रकार के उपकरणों आदि में लगने वाले जो स्पेयर पार्ट्स होते हैं उनके संयुक्त निर्माण को भी समझौता कर रहे हैं। इसके अलावा आने वाले समय में दोनों पक्ष हिंद महासागर क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा दिया जा सके, इसके लिए म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट भी किया जाने वाला है। और भारत जिस प्रकार से अमेरिका और रूस दोनों से ही संबंध बना रहा है, वो भारत के लिए बहुपक्षीयता और सकारात्मकता दोनों को ही बढ़ावा देने वाला साबित होना चाहिए। अब अगर हम बात करें काटसा अधिनियम की, तो काटसा अधिनियम जिसका फुल फॉर्म है countering America's adversary through sanctions act, यानी प्रतिबंध अधिनियम के माध्यम से अमेरिका के विरोधियों का मुकाबला करना, यह एक संयुक्त राज्य का संघीय कानून है, यानी वहां की संसद द्वारा बनाया गया कानून है जो ईरान, उत्तर कोरिया और रूस पर प्रतिबंध लगाता है। इसमें उन देशों के खिलाफ भी प्रतिबंध शामिल होगा जो रूस के रक्षा और खुफिया क्षेत्रों के साथ महत्वपूर्ण लेन देन में शामिल हैं। इसके तहत भारत रूस से जो हाई वैल्यू की सैन्य रक्षा वस्तुएँ खरीद रहा है, उनके माध्यम से भविष्य में पॉसिबल है कि भारत को भी प्रतिबंधों का सामना करना पड़े, जैसे कि तुर्की के संदर्भ में प्रतिबंधों को लगाया गया है और विशेष रूप से जो एस फोर हंड्रेड डील हुई है उसके संदर्भ में तो काटसा काफी लंबे समय से चर्चा में है।
अब अगर हम बात करें एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली की, तो यह एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ रूस द्वारा डिजाइन किया गया एक मोबाइल यानी संचलनशील सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल प्रणाली है, यानी surface to air missile system. यह जो है दुनिया में सबसे खतरनाक परिचालित होने वाली आधुनिक लंबी दूरी की एक सरफेस टू एयर प्रकार की मिसाइल है, जिसे अमेरिका द्वारा विकसित किए गए terminal high altitude area defence system यानी थाड से बहुत आगे माना जाता है। विशेष रूप से अगर दो पक्षों से भारत को युद्ध का सामना करना पड़े तो इनका मुकाबला किए जाने के दृष्टिकोण से भारत का ये जो अधिग्रहण है काफी महत्वपूर्ण हो जाता है, जिससे भारत जो अत्याधुनिक प्रकार के जो विमान हैं उनसे भी अपनी रक्षा कर सकता है, जैसे कि एफ पैंतीस प्रकार के अमरीकी लड़ाकू विमान आदि। अब इसके संदर्भ में आप ये चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं कि किस प्रकार से भारत ने रूस और अमेरिका दोनों के माध्यम से विविध रक्षा समझौतों को किया है, जिसके तहत रूस से हमारे संबंध जो हैं पारंपरिक आधार पर बढ़ते रहे हैं। इसके तहत ना केवल हमने मिग फाइटर विमान को खरीदा है, सुखोई को खरीदा है, किलो क्लास की सबमरीन को खरीदा है, तलवार क्लास की फ्रिगेट को खरीदा है, एयरक्राफ्ट करियर आईएनएस विक्रमादित्य को लिया है। साथ ही साथ भविष्य में हम पनडुब्बी आदि के संदर्भ में भी समझौता कर रहे हैं। इसी के सापेक्ष अमेरिका द्वारा भी हमारा निरंतर सहयोग किया जा रहा है। विशेष रूप से हाल के समय में पिछले तीन से चार सालों में रशिया को ओवरटेक करने में अमेरिका को सफलता मिली है और 2007 के बाद से हम जो 15 बिलियन डॉलर के आसपास की जो है आप कह सकते हैं दोनों के मध्य समझौता हुआ है। इसमें विविध प्रकार के विमान जैसे कि ग्लोब मास्टर प्रकार का विमान, इसके अलावा सुपर हरकुलिस एयरक्राफ्ट, इसके अलावा P eight I maritime patrol plane, M triple seven हल्का प्रकार का होवित्जर, अपाचे अटैक और चिनूक हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर्स ये महत्वपूर्ण हैं। आने वाले समय में भारत जो है इसके तहत सुपर हॉर्नेट प्रकार के वायुयान को प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहा है। साथ ही साथ भारत ये कोशिश कर रहा है कि हम इसके संदर्भ में विविध प्रकार के जो हेलीकॉप्टर्स आदि हैं उनको जो है प्राप्त करने के लिए हम प्रयास कर सकें और इसके तहत जो है कोशिश की जा रही है कि हम दोनों देशों से जो है सहयोग को बढ़ावा दें। अब जो है कुछ प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, यमुना नदी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। यह भारत में गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। यह उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और यूपी से होकर बहती है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यमुना नदी के संदर्भ में दोनों के दोनों जो कथन है सही है, तो उत्तर हो जाएगा हमारा सी, एक और दो दोनों। आज जो है इसके संदर्भ में खबर आई है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है जो यमुना और दूसरी नदियों में जो रिवर वाटर क्वालिटी है उसके संदर्भ में रिपोर्ट मांगी है। वहीं दूसरी ओर दिल्ली और केंद्र सरकार के मध्य भी यमुना के प्रदूषण को लेकर जो है राजनीतिक प्रकार का संघर्ष देखा जा रहा है। अगर हम बात करें यमुना नदी की, तो यमुना नदी भारत में गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। यह उत्तराखंड के हिमालय से बंदरपूंछ शिखर पर यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है, जो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली और यूपी से होकर बहती है। यह त्रिवेणी संगम प्रयागराज में गंगा के साथ विलीन हो जाती है, जो कुंभ मेले का स्थान है, और इसकी प्रमुख सहायक नदियों में टोंस, चंबल, सिंध, केन, बेतवा आदि शामिल हैं। यह भारत और गंगा के मैदान में अपने और गंगा के बीच एक अत्याधिक उपयोग, आप कह सकते हैं उपजाऊ प्रकार के जलोढ़ मिट्टी के मैदान का निर्माण करती है, जिसे यमुना गंगा दोआब क्षेत्र कहा जाता है। ये जो है मैप के माध्यम से आप देख सकते हैं, वो हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, यूपी, उत्तराखंड में जो है इसको आप बहते हुए देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा पराक्रम दिवस निम्नलिखित में से किस नेता की जन्मतिथि के अवसर पर मनाए जाने का निर्णय लिया गया है? सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह या अशफाक उल्ला खान? तो इसके संदर्भ में पराक्रम दिवस कौन से वाले नेता हैं? तो इसका उत्तर है हमारा ए, सुभाष चंद्र बोस। तो यह जो है हाल ही में संस्कृति मंत्रालय द्वारा घोषित किया गया है, जिसमें 23 जनवरी जो नेताजी का जन्म दिवस होता है उसको अब से पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों में से सही सुमेलित युग्मों की पहचान करें। नवेगांव, नागझिरा तेलंगाना, मेलघाट केरल, सिमलीपाल उड़ीसा, केवल एक और दो, केवल दो, केवल तीन, कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसके संदर्भ में सिमलीपाल उड़ीसा जो है वो तो सही है, हालाँकि नवेगांव नागझीरा और मेलघाट जो हैं वो दोनों के दोनों महाराष्ट्र में अवस्थित हैं। तो उत्तर हो जाएगा हमारा केवल तीन, सी जो है हमारा आंसर होगा। तो आज जो है इसके संदर्भ में काफी चर्चा में रहा, जिसमें मुख्य रूप से जो है एक तो बांदीपुर प्रकार का जो हमारा बांदीपुर जो कर्नाटक में अवस्थित है नेशनल पार्क, वो चर्चा में आया। वहीं दूसरी ओर इसमें चर्चा में आया है स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स, जिसके द्वारा एक हाथी को जो है बचाने का प्रयास किया गया है। तो अगर हम बात करें विशेष बाघ संरक्षण बल, स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स की, तो 2008 में भारत सरकार ने राज्य के स्तर पर विशेष बाघ संरक्षण बल की स्थापना की घोषणा की थी। 2009-10 में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एनटीसीए ने बाघ सह शिकारियों और शिकार करने वाले जानवरों की रक्षा के लिए प्रमुख जो बाघ वाले राज्य हैं वहां पे विशेष पुलिस कर्मियों की भर्ती करने और उनको प्रशिक्षित करने की सलाह दी थी। इसके लिए राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण को विशेष प्रकार के टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स को बढ़ावा देने के लिए और तैनात करने के लिए 50 करोड़ रुपए भी दिए गए।
और इसके माध्यम से मुख्य रूप से तेरह बाघ अभ्यारण्यों में इसके माध्यम से स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स को मंजूरी दी गई है, जिसमें कर्नाटक राज्य का बांदीपुर, महाराष्ट्र का पेंच, टडोबा, अंधेरी, नवेगांव, नागजीरा, मेलघाट, राजस्थान का रणथंबोर, उड़ीसा का सिमलीपाल, असम का काजीरंगा महत्वपूर्ण है। और इसके तहत प्रोजेक्ट टाइगर के तहत जो केंद्र प्रायोजित योजना चल रही है उसके तहत हमने इसको 60% केंद्रीय सहायता भी दी है। तो ये कुछ इसमें महत्वपूर्ण तथ्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय संसदीय प्रणाली में प्रश्नकाल के दौरान पूछे जाने वाले प्रश्नों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से सत्य कथन कथनों की पहचान करें। तारांकित प्रश्न के लिए एक मौखिक उत्तर की आवश्यकता होती है। अतारांकित प्रश्न के लिए लिखित उत्तर की आवश्यकता होती है। शॉर्ट नोटिस प्रश्न वह है जो सात दिनों से कम समय का नोटिस देकर पूछा जाता है। सत्य कथन की पहचान करनी है। केवल एक, केवल एक और दो, एक दो और तीन के उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसके संदर्भ में पहला और दूसरा कथन तो सही है, तीसरा जो है गलत है क्योंकि यहाँ पे दस दिन होगा। तो उत्तर हो जाएगा हमारा बी, केवल एक और दो। इसके संदर्भ में प्रश्नकाल इसलिए चर्चा में है क्योंकि बजट सत्र में इसको जारी किए जाने पर सहमति व्यक्त की गई है और मानसून सत्र में जो है कोविड नाइन्टीन के चलते इसको सस्पेंड कर दिया गया था। अगर हम बात करें प्रश्नकाल की तो हर संसदीय बैठक का पहला घंटा जो है वह प्रश्नकाल के लिए रखा जाता है। हालाँकि 2014 में प्रश्नकाल को राज्यसभा में सुबह 11 से 12 बजे तक स्थानांतरित किया गया था। इसमें जो एक घंटा होता है उसमें जो सांसद होते हैं वो मंत्रियों से सवाल पूछते हैं और उन्हें अपने मंत्रालयों के कामकाज के लिए जवाबदेह ठहराते हैं। सांसद जो सवाल पूछते हैं वो सूचनाओं को निकालने और मंत्रालयों द्वारा उपयुक्त कार्रवाई को बढ़ावा देने के लिए पूछे जाते हैं। इसके माध्यम से सरकारी कामकाज पर प्रकाश पड़ता है। साथ ही साथ इसके तहत जो वित्तीय अनियमितताएँ हैं उनको भी उजागर कर पाने में सफलता मिली है और सरकारी कामकाज के बारे में डेटा और जानकारी भी सार्वजनिक डोमेन में इसके माध्यम से लाई जाती है। विशेष रूप से उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से जब से प्रश्नकाल का प्रसारण होने लगा है टीवी चैनल पर, उसके बाद से प्रश्नकाल संसदीय कार्य प्रणाली का सबसे महत्वपूर्ण पहलू बन गया है। इसमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वे तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें तारांकित, गैर तारांकित और लघु सूचना प्रश्न महत्वपूर्ण है। तारांकित प्रश्न जो हैं उनको एक एस्ट्रिक के माध्यम से जो है चिन्हित किया जाता है, जिसका उत्तर मौखिक रूप में दिया जाता है, मंत्री द्वारा स्वयं दिया जाता है और इसमें पूरक प्रश्न पूछे जा सकते हैं। दूसरी तरफ अगर गैर तारांकित या अतारांकित प्रश्न पूछा जाएगा तो वह लिखित रूप से दिया जाता है और चूंकि वो लिखित होता है इसलिए पूरक प्रश्न इसमें जरूरी नहीं। और तीसरा जो होता है अल्प अवधि या शॉर्ट नोटिस के प्रश्न, वो ऐसे प्रश्न होते हैं जो 10 दिन से कम समय का नोटिस देके पूछे जाते हैं और इसका उत्तर भी मौखिक रूप से दिया जाता है। चलिए अब एक लास्ट ईयर का क्वेश्चन देख लेते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कोयले की राख में आर्सेनिक, सीसा और पारा होता है। दूसरा है, कोयला आधारित बिजली संयंत्र वातावरण में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड छोड़ते हैं। तीसरा है, भारतीय कोयले में उच्च राख सामग्री देखी जाती है। ऊपर दिए गए कथनों में से सही कथन की पहचान करनी है। केवल एक, केवल दो और तीन, केवल तीन की एक, दो और तीन। तो इसके संदर्भ में तीनों के तीनों जो कथन है वो सही है। तो उत्तर हो जाएगा हमारा डी। कोयला जो है, कोयला, लकड़ी, केरोसिन, पेट्रोल जब जलाया जाता है तो हवा में सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोकार्बन जैसी जहरीली गैसें निकलती हैं। ये जो गैसें होती हैं वो उद्योगों, बिजली संयंत्रों, ऑटोमोबाइल, हवाई जहाज द्वारा उत्सर्जित होती हैं। साथ ही साथ कोयले की राख में पारा, कैडमियम और आर्सेनिक आदि भी पाया जाता है। ठीक है, चलिए आप कुछ मेंस प्रैक्टिस क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, अगर न्यायपालिका मानवीय स्वतंत्रता की उपेक्षा करती है तो इससे विधि का शासन नष्ट हो जाएगा। चर्चा करें, 250 शब्द, 15 अंक। दूसरा क्वेश्चन है, भारत नेपाल संबंधों ने संक्रमण के एक नए चरण में प्रवेश किया है, मूल्यांकन करें, 250 शब्द, 15 अंक। तो आज की परिचर्चा के आधार पर आप निश्चित तौर पर इन्हें लिखने का प्रयास कर सकते हैं। तो BYJU'S Govt Exams Prep के आज के इस अंक में हमने चर्चा की द हिंदू के अधिक से अधिक एडिटोरियल्स और दूसरे खबरों के बारे में। होपफुली आपको ये हमारा इनिशिएटिव पसंद आ रहा होगा। इसके तहत आप अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आज के अंक में फिलहाल इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।